हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्णा, जय माता दी आप सभी को। दोस्तों, हम जब भी आपके साथ कोई भी लक्षण शेयर करते हैं तो किसी ना किसी गर्भवती महिला हमारे साथ शेयर करती हैं और हम आपके साथ शेयर करते हैं। तो आज भी दोस्तों हम ऐसी ही किसी गर्भवती महिला के लक्षण शेयर कर रहे हैं आपके साथ, जिनके पहले दो बेबी बॉय हैं और एक गर्ल है। तो दोस्तों आज की इस video में हम वही शेयर करने वाले हैं जो कि उनको दोनों बेबी बॉय के टाइम पर एक से लक्षण दिखाई दिए थे और उनको बेबी बॉय ही हुए थे। दोस्तों एक जो उनका लड़का है वो तीन साल का है और एक लड़का उनका जो है अभी ग्यारह दिन का ही हुआ है। तो दोस्तों ऐसे ही हम आपके साथ साथ शेयर कर रहे हैं, उन्होंने हमें बताया है तो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। चैनल पर पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब कर साइड में बेल बटन को दबाएं हमारी आने वाली अगली वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो दोस्तों उनका कहना है कि उनका जब वो प्रेग्नेंट थी तो सबसे पहला जो उनको लक्षण दिखा था कि उनकी पीरियड डेट आती रही थी ढाई महीने तक और उन वो प्रेग्नेंट हो गई थी। जब उन्होंने डॉक्टर को जाके दिखाया, सोनोग्राफी कराई तो वो प्रेग्नेंट थी। तो दोस्तों ऐसा माना जाता है बूढ़ी बुजुर्ग महिलाओं ने जब उन्होंने बताया तो उन्होंने ये कहा, बूढ़ी बुजुर्ग महिलाओं को, सास को, जो उनके आसपास थी उनको पूछा तो दोस्तों ऐसा बताया कि ये बेबी बॉय होने का पक्का लक्षण है और ये लड़का होने के टाइम पर शुभ लक्षण माना जाता है, ये लक्षण अगर दिख जाता है। तो दोस्तों ये उनका जो लक्षण है, सेकंड जो बेबी बॉय हुआ था उनके टाइम पर देखा। दूसरा जो लक्षण बताया उन्होंने, उनका जो टमी एरिया था वो बहुत ही कम दिखता था, ना के बराबर दिखता था। छः महीने तक उनका कोई टमी एरिया नहीं दिखा था। तो दोस्तों ये भी एक लड़का होने का लक्षण माना जाता है। तीसरा लक्षण है दोस्तों, उनको पहली प्रेगनेंसी में भी खीरे का रायता बहुत ज़्यादा पसंद नहीं था और इस प्रेगनेंसी में भी उनको खीरे का रायता बहुत ज़्यादा पसंद नहीं था, कोई मतलब क्रेविंग नहीं थी उसकी। तो दोस्तों ऐसा माना जाता है कि ये लड़का होने का लक्षण होता है। अगला लक्षण है दोस्तों, उनको लेफ्ट साइड सोना दोनों बेबी बॉय के टाइम पर बहुत ज़्यादा पसंद आया था, सुकून मिलता था, तो बेबी बॉय ही उनको हुआ है। अगला लक्षण है दोस्तों, उनको पहले कढ़ी बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, लेकिन उनको दोनों बेबी बॉय के टाइम पर उनको कढ़ी बहुत ज़्यादा पसंद आती थी, चावल बहुत ज़्यादा पसंद आते थे और जब प्रेग्नेंट नहीं होती थी दोनों बेबी बॉय के टाइम पर तो उनको कढ़ी बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। तो दोस्तों ये भी एक लड़का होने का लक्षण माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, उनको खाने में कोई भी टेस्ट नहीं आता था, मन तो करता था लेकिन उनको कोई टेस्ट नहीं आता था खाने में। पहले शुरुआती के जो महीने थे, तीन महीने, उनमें कोई टेस्ट नहीं आता था दोस्तों, खाने का मन करता था, तो ये लड़का होने का भी लक्षण माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, आपको बार बार हुबकाइयाँ आती हैं, उल्टी जैसा मन करता है, हुबकाइयाँ एकदम आती हैं और और आपको खट्टा एकदम डकार सी आपको आने लग जाती हैं, तो ये लड़का होने का लक्षण माना जाता है दोस्तों। उनके दोनों बेबी बॉय के टाइम पर ये लक्षण देखने को मिले। अगला लक्षण हमारा बहुत ही सटीक है दोस्तों, उनके चेहरे की रंगत बिल्कुल ख़राब हो गई थी दोनों बेबी बॉय के टाइम पर, काला पड़ गया था, एकदम बुझा बुझा रहने लगा था, लेकिन उससे पहले उनका चेहरा बिल्कुल साफ और सुथरा एकदम क्लीन था।
तो उनको बेबी बॉय ही हुआ। दोस्तों अगला लक्षण बताया, उनको अनार खाने की क्रेविंग बहुत ज़्यादा हो गई थी, अनार बहुत ज़्यादा पसंद आता था। तो दोस्तों ये लड़का होने का ही लक्षण माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, उनका कहना है कि मेरे मुंह में हमेशा साबुन का सा टेस्ट आता रहता था, पानी में से बहुत ज़्यादा स्मेल आती थी, बदबू आती थी मुझे। तो मुझे ये लक्षण सेकंड बेबी बॉय के टाइम पर दिखा, फर्स्ट बेबी बॉय के टाइम पर बिल्कुल भी नहीं दिखा। तो दोस्तों ये लड़का होने के कुछ लक्षण हमने आपको बताए हैं। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।